स्टेज पे इंडिया अलायंस के वरिष्ठ नेता खड़गे जी, शरद पवार जी, येचुरी जी और बाकी अलायंस के नेता, सब पार्टियों के कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत, दिल से आपका स्वागत करता हूं। कुछ दिन पहले पार्लियामेंट हाउस में दो तीन युवा जंप करके अंदर आ गए। जंप करते हुए हम सब ने देखा, अंदर आए, थोड़ा धुआं फैलाया, बीजेपी के सांसद सब भग लिए। वो अलग बात है, वो अलग बात है। जो अपने आप को देशभक्त कहते हैं, हवा निकल गई उनकी। वो टीवी पे आपको नहीं दिखा, वो हमें दिख रहा था पीछे से। खैर, सवाल ये, सबसे पहला, सबसे पहली बात, अंदर कैसे आए? सिक्योरिटी ब्रीच की बात हुई, सही है। अंदर कैसे आए? पार्लियामेंट के अंदर वो गैस का सिलेंडर ले आए। अगर गैस का सिलेंडर ला सकते थे तो कुछ और भी ला सकते थे। दूसरा सवाल, सिक्योरिटी ब्रीच का सवाल तो है, मगर दूसरा सवाल भी है, उन्होंने ये प्रोटेस्ट क्यों करी? उसका कारण क्या था? बेरोजगारी। देश में भयंकर बेरोजगारी। इस देश का युवा आज रोजगार नहीं पा सकता है। मैंने किसी से कहा, जो सर्वे करते हैं, मैंने किसी से कहा एक काम करो, एक काम करो, एक छोटा सा सर्वे करो, किसी भी शहर में चले जाओ, छोटा सा सर्वे करो, पता लगाओ कि हमारे जो युवा हैं हिंदुस्तान के, भैया ठहर जाओ, हिंदुस्तान के जो युवा हैं, ये जो आपने सेलफोन पकड़ रखे हैं, इस पे दिन में कितना घंटा, मतलब इंस्टाग्राम पे, Facebook पे, Twitter पे कितने घंटे रहते हैं? मैंने ये सवाल पूछा और छोटी सी सर्वे करा दी, कोई बड़ी सर्वे नहीं, बस चेक करने के लिए। मैं हैरान हो गया, साढ़े सात घंटे जवाब मिला, साढ़े सात घंटे युवा Facebook पे, इंस्टाग्राम पे, Twitter पे, ईमेल पे, अपने फोन पर, जैसे देखिए यहां पे सारे के सारे लोग फोन लिए पकड़े हुए हैं, देख रहे हैं। साढ़े सात घंटे Narendra Modi जी की सरकार में हिंदुस्तान का युवा सेलफोन पे बैठा है। क्यों? क्यों? क्योंकि Narendra Modi जी ने उसको रोजगार नहीं दिया है, रोजगार उससे छीन लिया है और उसको एक ही रास्ता दिया है, सेलफोन पर इंस्टाग्राम को मतलब देखते रहो, 24 घंटा देखते रहो। यह है हिंदुस्तान की हालत, सच्ची हालत। इसीलिए ये जो युवा थे जिन्होंने सिक्योरिटी ब्रीच जरूर की, वो भी आपकी गलती है, इसलिए वो पार्लियामेंट हाउस में कूद कर आए। यह भावना हिंदुस्तान के हर युवा के दिल में है। अब देखिए, मीडिया में, मीडिया में यह बात नहीं आई कि देश में बेरोजगारी है, नहीं, मीडिया ने देश में बेरोजगारी की बात नहीं की। मीडिया क्या कहती है? मीडिया कहती है कि पार्लियामेंट के बाहर सांसद लोग बैठे थे, वहां पे Rahul Gandhi ने वीडियो ले लिया। मतलब इन्होंने यह नहीं कहा कि 150 सांसदों को बाहर कर दिया, पार्लियामेंट के बाहर खड़ा कर दिया। यह सवाल मीडिया ने नहीं पूछा, क्यों किया, कैसे किया। Amit Shah से सवाल पूछा कि भैया आप होम मिनिस्टर हो, ये दो युवा जंप करके कैसे आ गए? बेरोजगारी पे दो सवाल पूछे और 150 लोगों को उठा के बाहर कर दिया। मीडिया ना बेरोजगारी की बात करती है, ध्यान इधर उधर कराती है। ये जो 150 लोग हैं, किसी ने अपने भाषण में पहले बोला, ये सिर्फ व्यक्ति नहीं है, ये हिंदुस्तान की जनता की आवाज है। हर एमपी लाखों वोट लेके आता है। आपने सिर्फ 150 लोगों का अपमान नहीं किया, आपने हिंदुस्तान की 60% जनता का मुंह बंद किया है। यह सच्चाई है। और आप सोचते हो कि आप हिंदुस्तान की जनता को डरा दोगे, धमका दोगे। आप अग्निवीर योजना लाए लाए, हिंदुस्तान के युवाओं के हाथ से आपने देशभक्ति की जो फीलिंग होती है वो आपने छीनी। जब युवा खड़े हुए और कहते हैं हम अग्निवीर के खिलाफ हैं, तो आपने वीडियो कैमरा से उनके चेहरे देखे और उनको कह दिया कि भैया अगर आपने अग्निवीर के बारे में कुछ बोला आपको हम सरकारी नौकरी नहीं देंगे। तो आप सोचते हो आप हिंदुस्तान के युवा को डरा सकते हो, आप सोचते हो कि आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो, आप सोचते हो कि आप देश का पूरा का पूरा धन अदानी जी जैसे दो तीन लोगों को दे सकते हो। आप हिंदुस्तान को नहीं समझे, आप हिंदुस्तान के युवाओं को नहीं समझे। हम सब ऑपोजिशन के नेता, ऑपोजिशन के कार्यकर्ता एक साथ खड़े हैं। और आप बात समझिए, ये लड़ाई नफरत और मोहब्बत के बीच में लड़ाई है।
जैसे मैंने कहा, नफरत के बाजार में हम मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं। जितनी आप नफरत फैलाओगे, जितना आप लोगों को धमकाओगे, डराओगे, उतना इंडियन indiaalliance मोहब्बत फैलाएगा, भाईचारा फैलाएगा, एकता और इज्जत फैलाएगा। आप सब यहां आए, सब पार्टी के कार्यकर्ता एक साथ मिलकर आए, दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूं। नमस्कार, जय हिंद।
दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष अरविंद, सरदार अरविंदर सिंह लवली जी से मैं कहूंगा कि दिल्ली प्रदेश की पूरी टीम मुबारकबाद की पात्र है, जिस प्रकार से आपने इस कामयाब आयोजन ये किया है, और मैं आपको भी शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, साथियों, आज, आज देश में एक नया इतिहास बनाने का दिन है। आज देश में एक नए संघर्ष का ऐलान करने का दिन है। आज देश में एक नया बिगुल बजाने का दिन है, क्योंकि बात यह नहीं कि 146 सांसदों को निष्कासित कर दिया गया, बात यह है कि देश की संसद में अब प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने विपक्ष मुक्त संसद का गठन कर दिया। अगर देश की संसद में चुने हुए प्रतिनिधियों की जगह नहीं, अगर देश की संसद में विपक्ष की जगह नहीं, अगर देश की संसद में सवाल पूछने की इजाजत नहीं, अगर देश की संसद में सरकार की जवाबदेही सुनिश्चित करने की जगह नहीं, अगर देश की संसद में लोगों की आवाज उठाने की इजाजत नहीं, तो फिर संसद की आवश्यकता क्या रह जाएगी। आज जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है साथियों, उसने देश की संसद के पर एक हमला बोल रखा है। अगर मैं ये कहूंगा तो शायद सही होगा। देश के संविधान पर देश की सरकार ने हमला बोला है। देश के संविधान का गला घोटा जा रहा है। आज भारत का प्रजातंत्र खतरे में है।
आज संसदीय मर्यादाओं को बुलडोजर के नीचे कुचला जा रहा है, बोलने की आजादी को रौंदा जा रहा है। तो ऐसे में कम से कम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के साथी चुप नहीं रहेंगे। हम आखिरी सांस तक लड़ेंगे, 140 करोड़ देशवासियों के लिए लड़ेंगे, संसद के लिए लड़ेंगे, संसदीय मर्यादाओं के लिए लड़ेंगे, संविधान के लिए लड़ेंगे। देश की संसद पर हमला हो जाए, देश की संसद के अंदर अंदर लोग घुस जाएं, वो तो नौजवान थे जिन्होंने एक रंग का बम चलाया। हम ये बात कर रहे थे कि अगर ये एंथ्रेक्स गैस होती या कुछ और होता तो आज भारतवर्ष की क्या हालत होती। और Rahul Gandhi जी ने सही कहा, महंगाई और बेरोजगारी का आलम जब तक इस देश में रहेगा कोई ना कोई ऐसी दुर्घटना होती रहेगी। आज इंडिया अलायंस के सारे साथी इकट्ठे हुए हैं। ये एक सुखद संदेश है 140 करोड़ भारतीयों के लिए। पर यह लड़ाई हमारे लिए नहीं, ये लड़ाई इंडिया अलायंस की पार्टियों की नहीं, ये लड़ाई इस देश के मुद्दों पर है। ये लड़ाई इस देश में फैली 45 साल की भीषणतम बेरोजगारी के खिलाफ है। ये लड़ाई हर उस महिला के लिए है जिसके घर का बजट बिगड़ गया modi निर्मित, भाजपा निर्मित महंगाई के चलते। ये लड़ाई आर्थिक विषमता के खिलाफ है, जहां मुट्ठी भर लोगों के पास देश की 60% संपत्ति है और 82 करोड़ लोग 2 जून की रोटी के लिए तरस रहे हैं। ये लड़ाई नफरत का वो माहौल जो इस देश में पैदा किया जा रहा है उसके खिलाफ है। ये लड़ाई इस देश की संपत्ति को चंद उद्योगपतियों को बेचने वाली सरकार के खिलाफ है। ये लड़ाई उस विचारधारा के खिलाफ है जो टोपी, पगड़ी, दाढ़ी, कपड़ा, भाषा उसके आधार पर इस देश को बांटने में लगी। साथियों, दोस्तों, अगर इस देश के लोग नहीं जागे, अगर इस अलख जगाने की जो जिम्मेवारी इंडिया अलायंस की पार्टीज ने ली है, अगर ये अलख हमने नहीं जगाई तो वो दिन दूर नहीं कि वो लोग जो सत्ता की शहतीर पर बैठकर देश के संविधान का मजाक उड़ा रहे हैं, वो लोग जो सत्ता के बहुमत के आधार पर इस देश की मर्यादाओं का हनन कर रहे हैं, वो लोग इस देश में से प्रजातंत्र को खत्म कर देंगे। इसलिए ये लोकतंत्र बचाओ, भारत बचाओ की लड़ाई, और इस लड़ाई में आए एक एक साथी का, चाहे वो आखिरी पंक्ति में खड़ा हो, चाहे वो दिल्ली पुलिस के बैरियर्स के पार खड़ा हो, उसे आने की इजाजत नहीं दी जा रही। और इंडिया अलायंस के सब नेताओं का, सांसदों का मैं उनका स्वागत भी करता हूं। और देश के 140 करोड़ लोगों का यह आह्वान हम सब के कानों में लगातार गूंजता रहे कि इस देश के अधिकारों के लिए जूझना, भारत के अधिकारों के लिए जूझना, भारत की आवाज बनना, अब ये कर्तव्य आपके कंधों पर है। और ये विश्वास रखिए कि ना हम झुकेंगे, ना हम डरेंगे, ना हम दबेंगे। भारत का तिरंगा लेकर सदैव आगे बढ़ते रहेंगे और 140 करोड़ देशवासियों की आवाज बनेंगे। जय हिंद।
एक संदेश मैं इस मंच से भाजपा और मोदी सरकार को देना चाहता हूं कि अगर आपको लगता है कि 140 सांसदों को निलंबित करके आप हमें डरा सकते हैं, आप हमें धमका सकते हैं, तो आइए इस सभा में आइए और देखिए कि indiaalliance ना डरा है ना झुका है, हम लड़ाई के लिए तैयार हैं। वो चाहे हम पर जितना भी जुल्म कर लें, जितने भी ईडी के कार्यकर्ता, ईडी के अफसर भेजे, पुलिस के द्वारा अत्याचार करे, लेकिन लड़ाई हमारे डीएनए में है, लड़ाई हमारे खून में है, लड़ाई हमारे इतिहास में है। हम लड़े थे स्वतंत्रता के लिए, हम लड़े थे जुल्म के खिलाफ, आज हम लड़ रहे हैं भारत को अखंड रखने के लिए। हम लड़ रहे हैं अपने दल के स्वाभिमान के लिए, हम लड़ रहे हैं गरीबों के लिए, किसानों के लिए, श्रमिकों के लिए। हमारी मांग क्या थी? हमारी मांग थी कि राष्ट्रीय सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हुई 13 दिसंबर को, तो अपने चूक को कबूल करने के लिए गृह मंत्री को सदन में आना चाहिए। यही लोकतंत्र का नियम है, यही लोकतंत्र का कानून है कि जब जब इस सरकार से भूल होती है तो प्रजा के प्रति जवाबदेही होनी चाहिए। लेकिन इस सरकार का इतना अहंकार, इस सरकार को अपने ताकत पर इतना अहंकार कि गृह मंत्री यहां पे नहीं आकर एक निजी चैनल के पास जाकर अपनी मन की बात करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी सदन में नहीं आकर एक निजी अखबार में वार्तालाप के दौरान अपनी बात रखते हैं। साथियों, आज इन दो नेताओं का, इस दल का अहंकार को तोड़ने का वक्त आ चुका है और इसके लिए हम लड़ेंगे, इसके लिए हम एकजुट रहेंगे, नहीं तो आज हमारे देश में एक बहुत बड़ा खतरा है। इस खतरे की अलग-अलग उदाहरण हमने देखे। हमने देखा कि मणिपुर में किस प्रकार से आज विभाजन हो चुका है, मणिपुर में लोगों को आज किस प्रकार से दफन किया जा रहा है, हम देख रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कैसे हमारी हरियाणा की बेटी, हमारे महिला जो खिलाड़ी है, आज उनके साथ कैसे अन्याय किया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से गरीब और अमीर के बीच जो दूरी है वो और बढ़ती जा रही है। हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से किसानों पर आक्रमण किया जा रहा है। आज हम इस मंच से उन किसानों को नमन करते हैं जिन्होंने एक साल संघर्ष करके अंत में जाकर उन्होंने जीत कायम की और modi जी के तीन काले कानून को वापस किया। आज उसी तरीके से हमको एक साथ लड़ना है। हम पर जुल्म होंगे, हम पर अत्याचार होंगे, कभी-कभी हार का भी हमको मुकाबला करना पड़ेगा, लेकिन अंत में जाकर भारत की प्रजा आज वो हमारे साथ है, वो बेरोजगार युवा आज हमारे साथ है। तो इसीलिए आज यहां पर उपस्थित होकर आपने जो अपना साहस और ताकत प्रकाशित किया, उसके लिए मैं सभी को मैं धन्यवाद करते हुए, अपने तहे दिल से आभार प्रकट करते हुए, इंडिया अलायंस जीतेगा ये घोषणा करते हुए मैं यही अपने शब्दों को प्र-, विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।
तमाम संघर्षशील साथियों को मेरा नमस्कार, जोहार, आदाब। आज हम लोग यहाँ जंतर मंतर पर उपस्थित हुए हैं लोकतंत्र को बचाने के लिए। आज यहाँ दिल्ली में और देश के विभिन्न राज्यों में जिस तरह का प्रदर्शन इंडिया गठबंधन के तमाम साथीगण मिलकर कर रहे हैं, यह ऐतिहासिक होगा और आने वाले 2024 के चुनाव में यह हमें बहुत बड़ी जीत दिलाएगा। इंडिया गठबंधन को लोगों ने हल्के में लिया था, लेकिन आज आपने वो ताकत दिखा दी। जिस तरह से आपने देखा होगा कि 146 सांसदों को निलंबित करके लोकतंत्र का उपहास उड़ाया गया, यह शायद सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के इतिहास में बेनजीर है। ऐसा दृष्टांत आपने कभी नहीं देखा होगा।
पिछले सत्र में भी हमने देखा कि जब हमने मणिपुर की सुरक्षा को लेकर, मणिपुर में जो महिलाओं के साथ और लोगों के साथ जिस तरह का की हिंसा हो रही थी, उसके लिए जब हमने आवाज़ उठाई, उस समय भी सत्ता पक्ष अड़ी रही और उस सत्र में भी कई बहुत महत्वपूर्ण बिल पारित कर दिए गए बिना विपक्ष के। इस बार भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये एक सत्ता पक्ष की रणनीति है कि किसी ना किसी बहाने में हम अड़ जाएंगे। देश की सुरक्षा की जब बात होती है, 140 करोड़ जनता अपने आप को ठगी सी महसूस कर रही है। वो कह रही है कि अगर आप पार्लियामेंट की, जो इस देश का सबसे सुरक्षित भवन है, उसकी सुरक्षा नहीं कर सकते तो आप 140 करोड़ जनता की सुरक्षा कैसे करेंगे। इस पर जब विपक्ष ने जवाब मांगा तो एक एक करके सभी को निलंबित कर दिया गया, इतने सारे सांसदों को, 143। शुरू में विपक्ष ने वॉकआउट किया, राज्यसभा में दो बार वॉकआउट किया गया, उस पर बात नहीं बनी, तब वेल पे गए, तब प्लेकार्ड दिखाया गया और इसी बहाने से और तरह-तरह के नए-नए नियम बनाए जा रहे हैं कि विपक्ष की बोलती ही बंद हो जाए। मुझे लगता है ये समय आ गया है कि हम सभी मिलकर लोकतंत्र की रक्षा का बीड़ा उठाएं, क्योंकि जिस तरह से कई राज्यों में वहाँ के विपक्ष के जो नेता हैं, जो लोकप्रिय नेता हैं, उनको ईडी और सीबीआई का डर दिखाया जा रहा है, उनको काम करने नहीं दिया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, उनकी छवि को खराब की जा रही है। और जिनको आप भ्रष्टाचारी कहते हैं, ऐसे नेता जब आपके पार्टी में आ जाते हैं तो आप उन पर कोई कार्रवाई नहीं करते, उनको बचाने में लग जाते हैं। ये लोकतंत्र का की त-, सही तस्वीर नहीं है। आइए साथियों, ज़्यादा समय न लेते हुए मैं आप लोगों से यही अपील करूंगी कि ये ताकत आगे भी दिखनी चाहिए। और जैसा कि हमारे मीटिंग में भी ये बात हुई है कि हर 10 दिन में, हर महीने में बार-बार हम लोग उन इलाकों में जाएंगे, हर क्षेत्र में जाएंगे और जाकर अपनी ताकत दिखाएंगे और एक दूसरे का सहयोग करेंगे। जिस क्षेत्र में, जिस प्रदेश में जो पार्टी चुनाव जीतने में ज़्यादा सक्षम है, उसकी मदद हम सभी लोग मिलकर करेंगे। हम एक दूसरे को परेशान नहीं करेंगे। हमारा एक ही लक्ष्य होगा, 2024 के चुनाव में जीतना। बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
तमाम हमारे सीनियर साथी जो यहाँ बैठे हुए हैं, बस एक बात कहूंगा, चूंकि नाम किसी का नहीं ले रहा हूं, ये सिर्फ व्यक्ति नहीं है, कई वर्ष इस गणतंत्र के आपके समक्ष, इस गणतंत्र के अच्छे क्षण के ये गवाह हैं और इस गणतंत्र में जो विसंगतियां आई हैं उसके भी गवाह हैं। तो ये मैं आरंभिक टिप्पणी, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं इंडियन नेशनल कांग्रेस का कि बहुत शॉर्ट नोटिस पे उनकी दिल्ली कमेटी ने, दिल्ली यूनिट ने ये मीटिंग बुलाई। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं आप सबों का और मीडिया के साथियों का। साथियों, लोकतंत्र नहीं बचेगा तो आपका माइक, आपका चैनल, आपका संवाद भी नहीं बचेगा। इसलिए इस खतरे को आप भी समझिए। जो व्यक्ति और जो निजाम अभी सत्ता में है उसे विपक्ष मुक्त संसद चाहिए, प्रतिरोध मुक्त सड़क चाहिए, खिलाड़ी मुक्त खेल चाहिए और उसे, उसे सवाल मुक्त प्रेस चाहिए, सवाल मुक्त मीडिया चाहिए। तो ये लड़ाई सिर्फ हम निलंबित सांसदों की नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री जी विदेश जाते हैं, अक्सर जाते हैं, तो वहां सीना ठोक के कहते हैं कि मैं लोकतंत्र की जननी वाले देश से आया हूं। डेढ़ सौ सांसदों का निलंबन, जब बाहर जाओगे मोदी जी किस मुंह से कहोगे कि लोकतंत्र की जननी के देश से आया हूं? आपने तो मां को बीमार कर दिया, मां बेचारी रुग्णावस्था में है, मां इंटेंसिव केयर यूनिट में है। तो ये लड़ाई महज सांसदों के अधिकार की नहीं है। वो इमारत जिसे संसद कहते हैं, आठ सौ लोग बैठते हैं, वो देश का प्रतिनिधित्व करते हैं, कश्मीर से कन्याकुमारी, मदुरई से मध्य प्रदेश, अगर उसकी सुरक्षा में चूक है तो ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मसला है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि कश्मीर का मसला हो, हमने तब भी कहा था, मैं श्रद्धांजलि देता हूं राजौरी में शहीद लोगों की, लेकिन तब भी कहा था कि आप कश्मीर की नॉर्मेलिटी दिल्ली के दरबार से बोलते हैं, कश्मीर नॉर्मल फील नहीं कर रहा है, आप पूरे देश को कश्मीर में तब्दील करना चाहते हैं, तमाम चीजों पे पाबंदियां लगाना चाहती हैं। सड़कें जाग उठेंगी, सड़कों पे निलंबन का आपके पास कोई रास्ता नहीं है, कोई प्रिजाइडिंग ऑफिसर नहीं है जो मुझे कह दे कि सड़क पे तूफान ना मचाओ। मैं लालू जी की ओर से, तेजस्वी जी की ओर से एकजुटता का आह्वान करता हूं। जय हिंद।